पूर्व भारती कोच राहुल ड्रविट आईपेल फ्रेंचाइजी राजस्थान रोयल्स के हेड कोच बनेंगे मीडिया रेपोर्ट्स के मताबिक राहुल और राजस्थान रोयल्स के बीच डील साइन करने की बात आखरी चोरन में हैं जसके पूरे होते ही राहुल को राजस्थान रोयल्स का कोच नियुक्त कर दिया जाएगा हालाकि फ्रेंचाइजी के और से स्मुद्दे पर कोई ओफिशिल स्टेटमेंट जारी नहीं किया गया है वहें इंडिया के पूर्व बैटिंग कोच विग्रम राठोड भी राजस्थान रोयल्स के साथ डील साइन कर सकते हैं राहुल ड्राविट राजस्थान की टीम के साथ पहले भी कई अलग-अलग भूमी काउं में रहकर काम कर चुके हैं वे आईपियल के 2012 और 2013 सीजन में टीम के कप्तान थे जबकि आईपियल से सन्यास लेने के बाद उन्होंने 2014 और 2015 में टीम के डारेक्टर और मेंटॉर के रूप में काम किया था जानकारी के मताबिक रहुल ड्रविट को राजस्थान रोयल्स का कोच बनाने के लिए फ्रेंश्वाइजी ने उनके वर्ड कप पर्फॉर्मेंस के आधार पर अप्रोच किया राहुल की कोचिंग में इसी साल जून में हुए टीट्वेंटी वर्ड कप में भारतिय टीम ने बहतरीन पर्फॉर्मेंस करते हुए टूर्नामेंट जीता था हाला कि टीम के चैंपियन बनने के बावजूद राहुल ने अपने कारेकाल को आगे नहीं बढ़ाया राहुल की कोचिंग में टीम ने वर्ड कप के साथ इशिया कप में भी जीत हासल की थी